नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel Aushadhi and health में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे बालों को झड़ने से बचाने का सरल और आसान घरेलू उपाय के बारे में। दोस्तों, बाल जो है बहुत से लोगों को बहुत ही कम उम्र में झड़ने लगते हैं, टूटने लगते हैं, जिससे वह बहुत ही परेशान हो जाते हैं। उनका जो है बाल जो है बहुत ज़्यादा झड़ने की वजह से उनका सिर जो है गंजापन हो जाता है और वो जो है अच्छे से बालों को झाल नहीं पाते और उनका जो है फेस लुक अच्छा नहीं लगता है बालों को झड़ने से। आज के इस वीडियो हम बात करेंगे आपको बालों का जो है झड़ना कैसे रोके, सरल और आसान घरेलू उपाय के बारे में बताएंगे। और यह जो उपाय बताएंगे आपके घर पर ही बहुत ही आसानी से सामग्री मिल जाएगी, आप उसका इस्तेमाल करें और अपने बालों को जो है झड़ने से रोके। दोस्तों, नंबर एक उपाय जो है आपके घर पर ही बहुत ही आसानी से मिल जाएगा, प्याज। आप जो है एक प्याज का रस निकाल लें और उस रस को जो है कॉटन की सहायता से अपने बालों के जड़ों में लगाएं। इस नुस्खे का इस्तेमाल आप सुबह के टाइम करें। नहाने के आधे से घंटा पहले आप इसे लगा लें। उसके बाद आप नहाए ठंडे पानी से या ताज़े पानी से नहा लें। अगर आप ऐसा दो से तीन हफ्ते करेंगे तो आपका जो है बाल का टूटना जो है ख़त्म हो जाएगा, आपके बाल लंबे होने लगेंगे, मुलायम और काले और सुंदर दिखने लगेंगे। दोस्तों, यह बहुत ही अच्छा नुस्खा है, इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आप इसका इस्तेमाल ज़रूर करें अगर आपके बाल टूट रहे हो। नंबर दो उपाय, आप जो है नीम की पत्तियों का पेस्ट बना लें और उस पेस्ट में जो है आप दही मिला लें और उससे आप अच्छे से मिला लें। इसे मिलाने के बाद आप अपने बालों के जड़ें में अच्छे से लगाएं और उसके बाद आप स्नान करें। आप अगर ऐसा करेंगे तो आपको बहुत जल्द ही लाभ मिलेगा। नंबर तीन उपाय, आपको जो है आंवले का चूर्ण लेना है और उसे आप रात में भिगो लें और सुबह आप नहाने के एक घंटे पहले उस चूर्ण को जो है अपने बालों में अच्छे से लगाएं और उसके बाद नहा लें। ऐसा अगर आप 20 से 25 दिन करेंगे तो निश्चित ही आपके बाल जो है दोस्तों काले हो गए, झड़ेंगे नहीं, लंबे हो जाएंगे और सुंदर दिखने लगेंगे। नंबर चार उपाय, नीम और नारियल का तेल को मिलाकर बालों की जड़ों में लगाने से बाल नहीं झड़ते, क्योंकि नीम और नारियल के तेल लगाने से बालों में मौजूद फंगल और डेंड्रफ खत्म हो जाते हैं। नीम का तेल एंटी फंगल और एंटीसेप्टिक का काम करता है। दोस्तों, आप इसका इस्तेमाल ज़रूर करें, आपको बहुत ही जल्द लाभ होगा।
नंबर पाँच उपाय, आपको दो चम्मच मेथी लेना है, चार चम्मच दही लेना है और एक कच्चा अंडा लेना है। सबसे पहले आप जो है दो चम्मच मेथी शाम को भिगो कर रख ले, सुबह उसे आप मिक्सर की सहायता से उसका पेस्ट बना ले। उसके बाद चार चम्मच दही जो है आप उस पेस्ट में मिला ले। उसके साथ ही आप एक कच्चा अंडा भी उसमें मिला ले। इस तीनों का अच्छे से मिश्रण कर ले, पेस्ट बना ले और उस पेस्ट को जो है आप अपने बालों की जड़ों में लगाए। आप इसे ध्यान दें, नहाने के आधे से एक घंटा पहले लगाए। उसके बाद आप लगाने के बाद आप इसे शैम्पू या किसी अच्छे साबुन से आप नहा लें। ऐसा अगर आप इसे हफ्ते में तीन बार करेंगे और इसे लगातार तीन से चार हफ्ते इस्तेमाल करेंगे तो आपका जो है बाल झड़ना ख़त्म हो जाएगा, आपका जो बाल काले हो जाएंगे, मजबूत हो जाएंगे और सुंदर दिखने लगेंगे। दोस्तों, अगर आपको यह घरेलू उपाय अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें।